Hello guys, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अपने YouTube videos को i button पर कैसे लगाते हैं। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी दबा लें, जिससे आपको हमारे लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको अपने क्रोम ब्राउज़र पर जाना है और उसको ओपन करना है। जैसे ही आप क्रोम ब्राउज़र को ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपकी स्क्रीन पर शो होने लगेगा। तो आपको सर्च बार पर youtube dot com search करना है, लेकिन मेरे में पहले से यूट्यूब का ऑप्शन आ रहा है तो मैं उस पर टिक कर दूंगा। अगर आपके नहीं आ रहा है क्रोम ब्राउज़र पर तो आप सर्च बार में यूट्यूब डॉट कॉम सर्च कर लीजिएगा। तो चलिए मैं इसको ओपन करता हूँ। तो जैसे ही मैं इस पर टिक करूँगा तो कुछ इस तरह का इंटरफेस मेरी स्क्रीन पर शो हो रहा है। तो आपको करना क्या है, ये आपका YouTube चैनल का आइकन आपको दिख रहा होगा, उस पर आपको टिक कर देना है। जैसे ही आप उस पर टिक करेंगे तो कुछ इस तरह का शो होने लगेगा। अब इसमें आपको your channel के ऑप्शन पर टिक कर देना है। Your channel पर ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको दो ऑप्शन दिख रहे होंगे, customise channel and YouTube studio. आपको करना क्या है, आपको अपने यूट्यूब स्टूडियो के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यूट्यूब स्टूडियो के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके का आपकी स्क्रीन पर शो होने लगेगा। अब आपको इसमें करना क्या है, आपको इसमें काफ़ी सारे ऑप्शन दिख रहे होंगे, उनमें से आपको एक वीडियो मैनेजर का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, आपको उस पर टैप करना है। जैसे ही आप उस पर टैप करोगे तो वीडियो मैनेजर का ऑप्शन खुल जाएगा और इसमें जितने भी आपके वीडियोस अपलोड किए गए होंगे वो सारे वीडियोस आपको शो होने लगेंगे। अब इसमें आपको करना क्या है, इसमें से आपको जो वीडियो, जिस वीडियो पर भी आपको i button के वीडियोस लगाने हैं उस वीडियो को सिलेक्ट कर लेना है और एडिट का ऑप्शन दिख रहा होगा तो एडिट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप एडिट के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे तो कुछ इस तरह का स्क्रीन पर शो होने लगेगा। अब ऊपर आप देखेंगे कि आपको पांच ऑप्शन दिए गए हैं। अब पांच ऑप्शन में आपको कौन सा ऑप्शन क्लिक करना है मैं आपको बता देता हूँ। इनमें से आपको एक कार्ड का ऑप्शन दिख रहा होगा, मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। ये कार्ड का ऑप्शन दिख रहा है, इस कार्ड के ऑप्शन पर आपको टैप करना है। जैसे ही आप कार्ड के ऑप्शन पर टैप करोगे तो कुछ प्रोसेसिंग होगी और थोड़ा सा लोड होने में टाइम ले रहा है। जैसे ही वो लोड होता है, आ, हमारा कार्ड का ऑप्शन जो है लोड हो चुका है। अब आपको करना क्या है मैं उसके आगे का आपको बता देता हूँ।
Hello guys, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं।
उसके आगे का मैं आपको बताता हूँ। आपको एक ऐड कार्ड का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, ये देखिए देख सकते हैं आप। मैंने इसमें से पहले से ही एक how to make custom thumbnail को I card पर लगा रखा हुआ है, लेकिन मैं आपको वापस से दिखाने के लिए एक और सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसमें से आपको चार ऑप्शन दिख रहे होंगे, जिनमें से आपको वीडियो आर प्लेलिस्ट का ऑप्शन दिख रहा होगा, उसमें क्रिएट का ऑप्शन दिख रहा होगा। उस क्रिएट के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे तो आपको जितने भी वीडियोस आपने अभी तक अपलोड कर रखे होंगे वो सारे वीडियोस आपके होम स्क्रीन पर शो होने लगेंगे।
इनमें से आपको जो वीडियोस को i button पर देना है उस वीडियो को आपको सिलेक्ट कर लेना है। जैसे आप वो सिलेक्ट कर लोगे तो आपको क्रिएट आ कार्ड का ऑप्शन नीचे शो होने लगेगा, उस पर आपको टैप कर देना है। जैसे ही आप उस पर टैप करोगे तो कुछ प्रोसेसिंग होगी, कुछ टाइम के लिए उसकी प्रोसेसिंग चालू हो जाएगी। जैसे ही वो प्रोसेसिंग कंप्लीट हो जाएगी आपका वीडियोस लग जाएगा। सेम वीडियो जैसे मैंने लगा चुका हूँ इस वीडियो को, ये इस वीडियो को नहीं लेगा, मैं दूसरा वीडियो लगा के दिखाता हूँ। इस वीडियो को जैसे ही मैं लगाऊंगा ये कुछ प्रोसेसिंग हो रही है, कुछ प्रोसेसिंग के बाद देख सकते हैं आप मेरे दो वीडियोस I card पर लग चुके हैं। अब इसको आपको डायरेक्ट बैक नहीं कर देना है, वरना ये आपका वीडियो हट जाएगा। इसको हल्का सा बैक करूँगा मैं। बैक करने के बाद आपको इसमें से ऑप्शन दिख रहा होगा सेव चेंज, ये दिखाता हूँ मैं आपको। ये सेव चेंज का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर आपको टैप कर देना है। जैसे ही आप इस पर टैप कर दोगे तो your change are being saved, इसमें दिखा रहा है कि आपके जो जो आपने किया है उसको सेव्ड हो रहा है, कुछ टाइम ले रहा है वो। हाँ, तो आप देख सकते हैं अब इस पर शो हो रहा है all change have been saved, मतलब जो भी आपने इसमें परिवर्तन किया वो सब सेव्ड हो चुका है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर आपको थंबनेल।